Hi this is Japneet. मुझे प्रॉब्लम आ रही है रीडिंग में और मुझे प्रॉब्लम आ रही है स्पीकिंग तो मैं घर पे जाके लिसनिंग क्यों कर रहा हूँ एक्स्ट्रा?
में।
ये हर एक स्टूडेंट के साथ हो रहा है। मैं जब भी किसी स्टूडेंट को पूछता हूँ कि भाई घर पे क्या कर रहे हो, तो उनका यही जवाब होता है कि मैं एक्स्ट्रा लिसनिंग करता हूँ सर, या फिर मैं क्यू कार्ड्स बनाता हूँ सर। हालांकि उनको प्रॉब्लम रीडिंग या राइटिंग में आ रही होती है। तो ये चीज़ क्यों कर रहे हैं हम? ये टाइम वेस्ट नहीं लग रहा हम। Basically the first thing is IELTS जो है वो स्किल बेस्ड रहता है, ठीक है जी। हमारा जो स्किल वीक है हमको उस पर वर्क करना पड़ता है, बाकी का स्किल कम नहीं होता।
You
Doing it on a daily basis, एक लिसनिंग कर रहे हो क्लास में, that is enough. First of all we have to examine the problem, दिक्कत कहाँ पे आ रही है। अगर रीडिंग में दिक्कत आ रही है तो उसका एक प्रॉपर स्केड्यूल बनाओ, एक रूटीन बनाओ, उसको डेली बेस पे फॉलो करो, ना कि आप एक्स्ट्रा लिसनिंग करो।
अगर
स्पीकिंग बढ़िया, राइटिंग में दिक्कत आ रही है तो एक्स्ट्रा क्यू कार्ड बनाना आप छोड़ दो, ठीक है जी। क्यू कार्ड तो एट अ टाइम ही बन जाता है। क्लास में आइडियाज डिस्कस कर सकते हो जैसे हम करते हैं, आप अपने ट्रेनर को बोल सकते हो, बट जिस स्किल में दिक्कत आती है, वेदर इट्स राइटिंग और रीडिंग, आप उस पर वर्क करो, उसका स्केड्यूल बनाओ, टाइम टेबल बनाओ, फॉलो करो। It's a routine based game, आप डेली बेसिस पे कंसिस्टेंटली वर्क कर रहे हो तभी जाके इंप्रूवमेंट होगी। अगर आप कंसिस्टेंट नहीं हो तो दिक्कत आ सकती है। अगर आप चार दिन वर्क करते हो, दो दिन आप ब्रेक ले लेते हो तो गड़बड़ है। ब्रेक हो ठीक है, एक दिन की इनफ है। इसके रिलेटेड अगर आपको स्केड्यूल चाहिए तो मुझे बताना, मैं सारे मॉड्यूल्स का स्केड्यूल आपको बना के एक वीडियो में दे दूंगा, आप उसको फॉलो कर सकते हो एंड आप अपना डिजायर्ड स्कोर ले सकते हो घर पे प्रैक्टिस करके भी।
आप।
बाकी अगर कोई पर्सनल कोचिंग चाहिए, you can also contact on the given numbers. Thank you for watching.